आप अपनी स्प्लेंडर प्लस एक्स्टेक को मोबाइल से कनेक्ट करके कौन-कौन से फायदे ले सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको लाइप प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ क्योंकि आज मैं इस बाइक को अपने इस मोबाइल से कनेक्ट करके दिखाऊंगा इस से पहले जब मैंने इस बाइक को कनेक्ट करने की कोशिस की थी तो ये बाइक कनेक्ट नहीं हो पाई थी क्योंकि ये ओफिसियल अपडेट नहीं हुई थी तो इनके एप्लिकेशन में अब ओफिसियल अपडेट आ चुका है और अब आप आज देखेंगे कि कैसे ये बाइक step by step connect होती है तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने mobile के play store में यह play store है यहाँ पर जाने के बाद आपको hero ride guide या फिर hero x connect मैंने पहले से सर्च कर रखा है तो इसको मैं connect करूँगा और यह जो पहला application आएगा hero ride guide इस पे आपको यहाँ पर आपको install करना है 15MB का यह application है जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पर OK आपको कर देना है और उसके बाद यह install होने लगेगा जैसे आपकी speed होगी mobile के network की वैसे ही install हो जाएगा आप देखेंगे hero ride guide और अब यह install हो रहा है तब तक यह भाई के हाँ पर पूरा पहले मैंने इसको एक बार connect करके देख लिया है तभी मैं आपको अच्छी तरीके से बता पाऊंगा क्योंकि भाई अब यहाँ पर यह हो चुका है और अब मैं इसको करता हूँ open और जब आप open करेंगे तो यह आपसे permission मांगेगा while using the app only this time तो मैं ऐसा कर देता हूँ और यह आपको access your call access your contact इनका आपको allow कर देना है जिससे आप मतलब permission दे रहे हैं हर चीज की अब यहाँ पर यह background में भी यह चीज allow all time यहाँ पर आप जिसे allow only while using the app करेंगे तो नहीं होग allow all the time कर देंगे और इसको काड़ देंगे तो यह get started अब आप यहाँ पर देखेंगे extreme, xpulse और glamour और यहाँ पर नीचे अभी splendor xtech आचुकी है तो इसको मैंने खोल दिया और go to app setting में इसको ignore कर देता हूँ और आप चाहें तो ना करें आप पढ़ लें पूरा यहाँ पर मैं इसको connect कर देता हूँ अब इंटर बाइक का नेम डालना है मैं xtech डाल देता हूँ और connect कर देता हूँ अब okay अब यहाँ पर जो hero कहाई यह मैं permission देता हूँ allow कर देता हूँ और अब यह connect हो चुकी है यहाँ पर आप देखेंगे यह mobile की battery बता रही है यहाँ पर यह Bluetooth दिखा रहा है कि connect हो चुकी है और बैटरी दिखा रही है यहाँ पर 77% यहाँ पर बैटरी आप देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे 77% इसकी बैटरी बची हुई है और इसमें अब क्या-क्या होगा भाई एक मिनिट आजाओ मुझे फोन करो अभी मुझे फोन करेंगे इस पर तो यहाँ पर दिखेंगे और यहाँ पर मैसेज भी आपको दिख जाएगा the coach ऑजर्श मुझे फोन करो। यह यह फोन करेंगे मुझे यह अनके मोबाल से आ रहा है किया अपर आप देखेंगे वनसादी अदित्या का फोन आ रहा है यहाँ पर आप देखेंगे से बलकित आ अब भाई जरा एक बर काट दो, मिस्सकॉल दिख जाएगी. अब आप यहाँ पर देखेंगे, यह मिस्सकॉल बन चुकी है, क्योंकि यहाँ पर पता लग रहा कि आके कट गई, तो मतलब मिस्सकॉल हो चुकी है. अब यह मुझे जैसे की सेंड करेंगे मैसेज मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर यह एक मिनिट, एक मिनिट, अब जैसे मैं भाई जरा, मैसेज यहाँ पर एक भाई खोलो जरा तो, अब जैसे की मैं यहाँ पर मैसेज टाइप करता हूँ, और यहाँ पर मैं एच लिख दे यहां पर आप देखेंगे, यहां पर जैसे यह message बना हुआ, मैं इसको एक बार off कर देता हूँ, और off करने के बाद, अब आप देखेंगे, call और SMS सारी सीजें हट जाएंगी, और अभी मैं आपको जैसे इनके mobile से यहां पर दिखाता हूँ, यहां पर message करने के बार, connect हो चुका है, बिल्कुल यहां पर आप देखेंगे, disconnected, और जैसे आप इसको on करेंगे, तो यह अपने आप connect हो जाएगा, यह lock रहेगा, तब भी आपके mobile से connect हो जाएगा, यह आप देख सकते हैं, यह connected हो चुका है, और अब वह हां, कुछ भी लिखो भाई, message करो, अब यहां पर आप देखेंगे, message आएगा, और यहां पर आप देखेंगे, वहां पर symbol बन जाएगा, यहां पर आप देखेंगे, यह message आ गया, और ऊपर आप देख सकते हैं, यहां पर यह message आ चुका है, एक बार फिर से phone करो भाई, यह देख सकते हैं, वनसादी अदित्या का phone आ रहा है, यहा आप अपने मोबाइल की बैटरी देख सकते हैं, और इसमे निसमे देख सकते हैं, और यह देखना है भाई, कि WhatsApp का मैसेज जाता है, कि नहीं जाता है, भाई, WhatsApp चलाते हो, आद धेखो, मुझे नमबर सेब करके देखो, टब तक मैं यहां पर दिखाता हूँ, इनके अप्टिके अब देखता हूं वाटसप का मैसेज आता है कि नहीं आता है अब यह एक कनेक्ट हो जाएगा आप देखेंगे हाँ कनेक्ट हो गया होगा तुझरा वाटसप का मैसेज करो मुझे यह देखे यह आ गया मैसेज दूसरे नमबर से भेज दियो क्या तो यहां पर WhatsApp का message नहीं दिखा है लेकिन अगर आपको कोई text message करेगा तो इसमें आपको दिखेगा तो यह है Hero Splendor Plus X-Tech का features जिसमें आपको पता चल जाएगा अगर आप बाइक चला भी रहे हैं बस इतना ही मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देना चाहता था और मैं आपको पूरी जानकारी दे चुका हूँ यह बाइक लगभग 89,000 की आपको on-road price में पढ़ेगी mileage लगभग आपको 70 तक की इस बाइक में मिल जाएगी और बाकि आपहे हैं वाईक की किसली बाइक के लिए वनसादी हिरो अध्या-उत्तर्प्र देश में समपर्ग कर सकते हैं किसली बाइक आइसकोटर के लिए संपर्ग कर सकते हैं वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज आप इस वीडियो को like करें शेयर कर Ain और आप अपने इस चैनल को BikePoint by Min2 and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकून को जरूर दमाएं जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यबाद आपका दिन सुभ रहे धन्यबाद